हेलो दोस्तों, आप सभी को एक नए वीडियो के साथ मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। आशा करती हूँ सब कोई स्वस्थ है, अपने अपने घरों में बहुत सारा एंजॉय कर रहे हैं। आज के वीडियो में हम बात करेंगे Lakme का newly launch eyeshadow palette, उसका जो four set four palette launch हुआ है उसका ऑलरेडी एक सिंगल वीडियो मैंने चारों सेट्स का थोड़ा बहुत स्वैचेस दिखाया हुआ है, बट उसका मैंने प्रॉमिस किया हुआ था कि इंडिविजुअल पैलेट को लेकर के आऊँगी, उसमें हम ब्रीफली डिटेल्स में बात करेंगे उसका सेट बहुत अच्छे से। तो आज मैं वो वीडियो लेकर के आई हूँ और ये है हम लोग का फर्स्ट जो पैलेट जो कि है E1 evening glam, कुछ इस तरह का यहाँ पे आपको सेट लिखा हुआ मिल जाएगा। आउटर पैकेजिंग आप देख सकते हैं बहुत ही क्लासी है, कार्डबोर्ड का गोल्डन कलर का पैक में। सामने में the original collection ultimate glam eye shadow palette ये यहाँ पे मेंशन किया हुआ मिल जाएगा। पैलेट का जो ग्लैम है ना वो evening glam ये यहाँ पे मिल जाएगा। पीछे में थोड़ा बहुत इंस्ट्रक्शन मिल जाता है, जैसे कि पैलेट में आपको मिल जाता है नाइन कलर्स, जिसमें कि आपको मैट फिनिश में मिल जाएगा, शिमरी पार्टिकल्स के साथ आई शेडो मिल जाएगा और साथ में आपको मिल जाएगा मेटालिक सभी कलर्स कुछ मिल जाएगा। और इसके साथ आप अपने आई को बहुत ज़्यादा एनहांस कर सकते हैं। ये पैलेट का क्वांटिटी है 11.7 ग्राम और इसकी जो एमआरपी है वो आपको मिलती है 400 रुपीज़ की, तो काफ़ी ज़्यादा अफोर्डेबल है और थ्री इयर्स की आपको मिल जाएगी सेल्फ लाइफ। तो चलिए हम इसका इनर पैकेजिंग देख लेते हैं। इनर जाएंगे तो आप ये देख सकते हो, ये कुछ इस तरह का आ, पेपर, थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग पेपर के साथ इसमें फोम लगा हुआ है, ताकि ऐसा प्रोटेक्शन दिया गया है ताकि ये पैलेट जो है वो टूटे ना या फिर आपका कलर जो है सब खराब ना हो। बट इसका क्वालिटी आप देख सकते हो इतना स्ट्रॉन्ग नहीं है, बट फिर भी ये प्रोटेक्शन के साथ आता है। इनर का पैक पैलेट आपको देख सकते हो इस तरह से आपको नाइन शेड एक पैलेट में मिल जाएगा। और इसका जो प्राइस है वो थ्री नाइन नाइन। जो इन्फॉर्मेशन बाहर है ना वही सारा कुछ यहाँ पे आपको लिखा हुआ मिल जाता है। अब अगर हम पैलेट को ओपन करते हैं तो ये कुछ इस तरह का आपको यहाँ पे एक प्लास्टिक का सील मिल जाता है कलर प्रोटेक्शन के हिसाब से, और उसको रिमूव करते हैं तो जस्ट आप देख सकते हैं कितना प्यारा प्यारा सा प्रीटी सा कलर है। सारा कलर बहुत ही पिगमेंटेड दिख रहा है। और ये E1 evening glam से पैलेट है, आप मैं बार बार मेंशन कर रही हूँ E1 evening glam. और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये इसमें मिल जाता है आपको मेटालिक मैट और सिमरी पार्टिकल्स का सारा कलर्स, और इसके साथ आप अपने आई को एनहांस कर सकते हो। फटाफट से इसका स्वैचेस मैं दिखा देती हूँ आप लोगों को ये किस कितना ज़्यादा पिगमेंटेड है सारा यहाँ पे आप देख सकते हो। ये है फर्स्ट शेड एंड सेकंड जो पिंक वाला शेड है ये कुछ इस तरह का आएगा। Eyes में थोड़ा अलग दिखेगा, ऑब्वियसली makeup के साथ है, हैंड पे कुछ नहीं है, नॉर्मल स्वैचेस है। तो आप नॉर्मल स्किन के साथ इसका कलर एंड makeup के साथ कलर देख सकते हैं। ये तीन जो था ना ये आपका नॉर्मल था मैट फिनिश में, ये अभी आ रहा है आपका सिमरी पार्टिकल्स का जो कि ब्लू में है। और एक एक स्ट्रोक में ही ये पिगमेंटेड इसका बहुत ज़्यादा है। आप ये सिल्वर का देख सकते हो, आप सिल्वर का भी काफ़ी ज़्यादा मेटालिक जैसा लग रहा है और बहुत ही प्रीटी सा लग रहा है। आप एज ए हाइलाइटर भी इसको यूज़ कर सकते हो। ये थोड़ा बहुत जो पर्पल कलर का शेड है और स्मूथ के साथ इसका शिमरी पार्टिकल्स के साथ आता है। अब जो है हम लोगों का ये नॉर्मल सा, आप अगर Eyes को स्मोकी इफेक्ट देना चाहते हैं तो ये सब कलर भी यूज़ कर सकते हैं। ये आपका आ गया मेटालिक ग्रीन कलर का, ये मेटालिक ग्रीन थोड़ा सा, और लास्ट जो हम लोग का कलर है वो है ब्राउन शेड, जो कि आप स्मोकी Eyes क्रिएट आराम से कर सकते हो। तो अभी मैं इसको आई पे लगाकर दिखाऊंगी और इसका pigmentation कैसा है क्या है आपने तो देख लिया है। ईच शेड बहुत ही अच्छा सा है। ये ब्रश के साथ हम अप्लाई करेंगे। हैंड पे भी बहुत ही अच्छे से ब्लेंड होता है। तो सबसे पहले मैं बेस makeup के हिसाब से एक एक लाइट सा नॉर्मली थोड़ा सा ब्राउन कलर को ऊपर में ही ऐसे बस हल्का हल्का, एक स्मोकी भी नहीं और ज़्यादा सिमरी भी नहीं, नॉर्मल आई का लुक क्रिएट करने के लिए मैं कोशिश कर रही हूँ। और इसका pigmentation ना काफ़ी ज़्यादा अच्छा है दोस्तों। थोड़ा सा मैंने लिया था और आप देख सकते हो दोनों Eyes में ये परफेक्टली ब्राउन सा कलर आ चुका है। मैं थोड़ा सा नज़दीक से आप लोगों को दिखा देती हूँ। और वैसे मैं आप लोगों को सबसे पहले बताना चाहूँगी कि मुझे इतना ज़्यादा आई makeup या फिर फेस का makeup नहीं आता है करना, बट थोड़ा बहुत मैं आप लोगों के लिए कोशिश करती हूँ। अब ये वाला सेट को मैंने अप्लाई सॉरी ये वाला शेड को मैंने अप्लाई किया हुआ है। अब थोड़ा बहुत जैसे कि आप देख सकते हो मेरा जो कुर्ती है वो पिंकिश है, तो चलिए हम पिंक एंड ग्रीन ब्लू में कुछ करते हैं। अब कैसा लगेगा वो तो मुझे नहीं पता, बट ठीक है, कोशिश करते हैं कुछ करने की। और ये आप देख सकते हैं पर बहुत ही बहुत ही थोड़ा सा थोड़ा सा ही कलर आप लोगों को लगेगा, ज़्यादा नहीं लगेगा। और ये बहुत ज़्यादा pigmentation दे रहा है, मेरे लिए तो काफ़ी ज़्यादा है। और जो लोग को बहुत अच्छे से deep makeup, bold eye makeup create करना है उनके लिए I think ये परफेक्ट रहेगा। मेरे लिए तो इतना भी बहुत ज़्यादा हो रहा है। अब थोड़ा बहुत हम ग्रीन वाला लेके देखते हैं। और मुझे कुछ आइडिया नहीं है कि मैं क्या कर रही हूँ, बट कुछ करने की कोशिश कर रही हूँ, देखते हैं कैसा दिखता है। मुझे बिल्कुल कलर की आ, कैसे पुट किया जाता है, कैसे इसका makeup लिया जाता है वैसे नहीं पता है। और मैं इतना ज़्यादा makeup लेती भी नहीं हूँ, आप लोग देखे होंगे कभी भी मैं आई का makeup करके नहीं बैठती हूँ आप लोग के पास। मोबाइल पे ही कर रही हूँ तो इतना अच्छा नहीं हो रहा है। एक बार मिरर का हेल्प ले लेते हैं।
जस्ट प्लेट पे ये ब्रश को टच कर रही हूँ और अपने आई पे ब्लेंड कर रही हूँ ना, ये बहुत ही ज़्यादा कलर आ रहा है यहाँ पे। और इसका पार्टिकल जो है कुछ भी डस्टिंग नहीं हो रही है, जैसे कि दूसरों का कुछ कुछ गिर जाता है ना, वैसा कुछ नहीं है। और आप ये देख सकते हैं इजीली एक बहुत ही प्यारा सा लुक आ रहा है। थोड़ा बहुत अगर हम शिमर यहाँ पे ऐड करना चाहें तो डाल सकते हैं। तो मैं यहाँ पे थोड़ा हल्का सा शिमर देने की कोशिश करती हूँ। और ये ये जो है ना मेटालिक कलर है और इसका जो आ, ये आ, इसका जो पार्टिकल है ना वो मुझे थोड़ा नहीं पसंद आ रहा है क्योंकि ये थोड़ा सा ज़्यादा दिख रहा है। दिख रहा है मतलब वो फील भी हो रहा है और वो डस्ट जैसा गिर भी रहा है आप, आ, आपके फेस पे वो, तो इसीलिए उसका थोड़ा सा ध्यान रखिए, आंखों के अंदर भी जा सकता है। तो वो थोड़ा सा इसका मुझे नेगेटिव पॉइंट लगा। अभी जब नज़दीक से मैं अप्लाई कर रही हूँ तो आ, वो ईच पार्टिकल आपको दिख भी रहा है और हाथ में आप उसको पकड़ भी सकते हैं, कुछ इस तरह का इसका है। आप यहाँ क्लोजली देख सकते हो, ये देखिए कितना बड़ा बड़ा जैसा दिख रहा है ना, तो वो आप ये, ये देख सकते हो आप कैसा निकला। तो वो जो है ना वो थोड़ा सा आपको परेशानी कर सकती है। अदरवाइज इसका बाकी कलर के pigmentation अगर मैं आपको बताऊं तो बहुत ज़्यादा अच्छा है, बहुत ज़्यादा अच्छा है। और कुछ इस तरह का आई का हो गया है, अब नहीं पता मुझे ये क्या दिख रहा है क्या नहीं, आप लोग थोड़ा सा एडजस्ट कर लीजिएगा क्योंकि आ, मुझे नहीं आता है, वो आप लोग भी बहुत अच्छे से जानते हो दोस्तों। फिर भी मैं आप लोगों के लिए थोड़ा सा कोशिश कर रही हूँ। और ईच सेट जो है ना, ईच सेट बहुत ही ज़्यादा प्यारा है, ये देख सकते हैं आप। इसका अभी मैं चलिए इसको पोंछ के दिखाती हूँ कुछ कलर। तो ये आप देख सकते हैं ये जा ही नहीं रहा है, दोनों हाथ पे मैंने ऑलरेडी अप्लाई किया हुआ था। आप यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ये वाला शेड जो है ये देखिए बहुत ही थोड़ा बहुत ट्रांसफ़र हो रहा है और नहीं तो ये बहुत ही अच्छे से लग के है इजीली। ये वाला I think जा सकता है, यहाँ पर भी आया बट ये और भी ब्लेंड हो गया। तो आप इसको एज ए हाइलाइटर भी I think use कर सकते हैं। तो चलिए हम वो देख लेते हैं कि हम इसको एज ए हाइलाइटर यूज़ कर पाएंगे या नहीं। और कैसा लग रहा है मेरा आई का makeup आप ज़रूर बताइएगा, <laughs> मुझे इतना नहीं आता है, जो है आप लोगों के लिए थोड़ा बहुत की हूँ बट मुझे तो नहीं पसंद आ रहा है, थोड़ा सा डार्क जैसा लग गया I think, मुझे थोड़ा सा और लाइट लेना था बट ठीक है देखते हैं। अब इसको हम मेटालिक कलर को इसको एज हाइलाइटर ट्राई करें क्या? ना ना ना, चलिए ठीक है, ब्लश ट्राई करते हैं इसको, वही पिंक वाला सेट को लेकर के। इसको मैं हाथ से ही अप्लाई करती हूँ दोस्तों। ओ वाओ, माय गुडनेस, बहुत ही अच्छा सा कलर आ रहा है दोस्तों ये। और थोड़ा सा, बस थोड़ा सा ही ये देखिए, टैप एंड टैप, इतना इतना में ये आपका पूरा ब्लश का काम कर रहा है और छूट भी नहीं रहा है। साथ में हाइलाइटर भी अप्लाई हो गया आई थिंक। अच्छा ठीक है, कोई बात नहीं। और आप ये देख सकते हैं कैसा लग रहा है, ज़रूर बताएं। मुझे तो इसका pigmentation जो है काफ़ी अच्छा लगा है। इसका पार्टिकल जो है काफ़ी स्मूथ है, एक्सेप्ट दिस मेटालिक कलर। ये मेटालिक कलर है आई थिंक, इसीलिए यही है। दूसरा सेट का वीडियो बहुत जल्द आएगा तो आप उसमें भी देख सकते हैं। और ये आप लोगों को कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। मेरे लिए तो काफ़ी ज़्यादा बेटर है। अगर आप कोई कॉलेज गोइंग गर्ल हैं या फिर डेली वेयर आपको eyeshadow कुछ चाहिए आ, कम बजट में, तो ये परफेक्ट रहेगा। आई थिंक फोर थ्री नाइन नाइन यानी कि फोर हंड्रेड रुपीज़ में, और आपको नाइन सेट मिल रहा है। तो अपने डेली यूज़ या फिर आपके यूज़ के अकॉर्डिंग आपको कौन सा पैलेट लेना चाहिए वो आप इजीली डिसाइड करके इसको ले सकते हैं। और बहुत ही लंबा इसका सेल्फ लाइफ भी है। अरे बाप रे, इसको और ही ख़राब करनी हूँ आई थिंक मैं तो, और मुझे इसके ऊपर छेड़खानी या एक्सपेरिमेंट करने की शायद ज़रूरत नहीं है, छोड़ देते हैं इसको जैसा है। तो देख सकते हैं कुछ इस तरह सा मैं बन गई हूँ। तो चलिए फिर ये था इसका हाँ डिटेल सेट का रिव्यू। आप लोगों को कैसा लगा ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। और ये तो छूट ही नहीं रहा है दोस्तों, अभी ये इसको makeup रिमूवर देने से ही शायद छूटेगा, अदरवाइज ये तो जा ही नहीं रहा है। बट ठीक है, कोई नहीं। इसका pigmentation काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, स्टिकी है, मतलब आ, इतना इजीली ये नहीं छूटेगा। आप ये जो मेटालिक कलर, ए बाबा, ये जो मेटालिक कलर है ना, उसको आप चाहो तो आ, आपके बॉडी पार्ट्स को हाईलाइट करने के लिए यूज़ कर सकते हो, आ, क्योंकि ये उसके लिए आई थिंक परफेक्ट काम करेगा। ये तो eyeshadow के लिए बहुत ही ज़्यादा, अगर आपको कोई डांस वांस में पार्टिसिपेट करना है तब आई थिंक ये वाला सिमर वाला मेटालिक वाला कलर आप यूज़ कर, करना चाहिए, अदरवाइज ये दूसरा पे तो काम नहीं आएगा। कोई बात नहीं, दैट्स इट. ये था मेरा आज का वीडियो। इसके ऊपर डिटेल्स में आपको सेट दिखाना और ये कैसा लग रहा है आप चूज़ कर सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा कलर के ऊपर अगर बात करें तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है दोस्तों, आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। पैकेजिंग भी अच्छी है, सेफ है और प्राइस भी अफोर्डेबल है, तो प्लीज़ एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा। स्पॉन्सर वीडियो नहीं है बट आप चाहो तो ट्राई कर सकते हो। तो ठीक है, ये वीडियो का आज हम यहीं पे रखते हैं, फिर मिलेंगे इसका दूसरा सेट के साथ। और तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, नए हैं चैनल पे तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपका सारा डाउट्स यहाँ पे क्लियर हो सके। और चलिए फिर मिलते हैं कोई एक नए वीडियो में।